2015 में बीजिंग हाइवे पर एक ट्रैफिक जैम हुआ, जिसने 50 लेन के हाइवे को भी पूरी तरहां से चोक कर दिया। 1980 में फ्रेंच आटो रूट हाइवे पर ट्रैफिक जैम इतना शदीद था कि 175 किलो मिटर्स तक गाडियां फसी रही। पैरिस से लेकर लियो तक इस ट्रैफिक जैम को किलियर होने में कई दिन लग गए थे। इसी तरहां ब्रजिल, जर्मनी और अमेरिका समेत दुनिया के कई हिस्सों में ट्रैफिक जैम होते रहे हैं जहां गाडियां 12 दिन तक भी फसी रहने की खबरे मिली हैं। पर आज मैं जिस ट्रैफिक जैम के बारे में बात करूंगा वो जानकर यकीनन आप भी हैरान होने वाले हैं। ये ट्रैफिक जैम कुछ दिन, हफतों या महीनों का नहीं बलके हैरतंगेस तोर पे पूरे आठ सालों तक चलता रहा। जैम टीवी की वीडियोज में एक बार फिर से खुशाम दी। हाईवेज और एक्सप्रेस वेज पर ट्रैफिक जैम खुलवाने के लिए ज्यादा से ज्यादा कई दिन लग सकते हैं। लेकिन सुईस किनाल में होने वाले जैम को खुलवाना किसी के बस की बात ही नहीं थी। आईए इतिहास के इस अनोखे और सबसे लंबे अरसे तक चलने वाले ट्रैफिक जैम की इंटरस्टिंग स्टोरी जानते हैं। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि सुईस किनाल को शिपिंग और ट्रेडिंग इंडस्ट्री का जेवर कहा जाता है। 1869 से पहले जब शिपिंग इंडस्ट्री के पास सुईस किनाल का तोफ़ा नहीं था तो यॉरप और एशिया के धरमयान शिप्स को ओल दवे अफ्रीकन कॉंटिनेंट से गूम कर यॉरप जाना पड़ता था। सुईस किनाल ने शिपिंग इंडस्ट्री का ये महीनों का सफर दिनों में बदल लिया और अब यॉरप से शिप्स मेडिटरेनियन सी से होती हुई डिरेक्टली रेड सी पहुंच कर एशियन कॉंटिनेंट को एकसेस कर सकती है। इस रूट को इस्तमाल करके हर शिप करीब 10,000 किलो मिटर्स का फासला बचा लेती है। इसके इलावा अफरीकन उॉर्टर्स में कई पाईरट गैंग्स यहां से गुजरने वाली शिप्स को लूट लिया करते थे। जिनमें सोमालियन पाईरेट्स और वेश्ट अफरीकन पाईरेट्स काफी फेमस हैं। ये पाइरेट्स शिप्स को जबरदस्ती रोक करोडों डॉलर्स का माल लूट लिया करते थे और क्र्यू को होस्टेज बना कर अपनी मांगें भी पूरी करवाते थे। सुईस किनाल ने इन शिप्स को लंबे डिस्टिंस के साथ साथ इन पाइरिट्स से भी बचाने का काम किया था। ये वाग्या है 5 जून 1967 का जब सुबा सवेरे 15 कारवो शिप्स सुईस किनाल की मेडिटरेनियन साइट से एंटर होती हैं। नॉर्मली शिप्स को ये किनाल क्रॉस करने में 12 घंटे लगते हैं। लेकिन आज इनका ये घंटों का सफर सालों तक लंबा होने वाला था। इस बात की बनक इनको जर्रा बराबर भी नहीं थी। ये वो दौर था जब इजिप्ट और इसराईल के दर्मयान पहले से ही कुछ टेंशन्स चल रही थी और दोनों पडोसी एक दुसरे के खिलाफ जंग की तैयारियां कर रहे थे। अब मैप पे देखा जाए तो ये लाइन इसराईल और इजिप्ट का बाडर है। इस बाडर से सुईस केनाल बहुत दूर है, करीब 200 किलो मिटर दूर। इस पूरे हिस्से को साइनाई पैननसूला भी कहा जाता है। क्योंकि वो बाडर से खासे दूर थे, इसी वज़ा से ना ही एजिप्ट को और ना ही उन 15 शिप्स को इसराईल के साथ बढ़ती टेंशन की परवा थी। पर इस दिन कुछ यू हुआ कि टेंशन से उबलने वाला लावा भट पड़ा और अचानक जंग की शुरुआत हो गई। इसराईली फोर्सेज ने एजिप्ट पर सर्प्राइज अटेक कर दिया। सिर्फ एक गंटे के अंदर अंदर सुईस किनाल के गिर्द कई रॉकेट्स और प्लेंज आगे रे। हलात इतने खराब हो गए कि एजिप्शन फोर्सेज ने फौरण सुईस किनाल को दोनों तरफ से बंद कर दिया। अगले छे दिनों तक कड़ी जड़पें चलती रही लेकिन इसराइली फोर्सेज पूरे साइनाई पैनेंसूला पर कबजा जमाने में कामियाब हो गई। अब इसराइल और इजिप्ट का नया बॉर्डर बन चुका था और सुईस किनाल ही था जो इन दोनों कंट्रीज को एक दूसरे से अलग किये हुए था। ये इजिप्ट के लिए एक बहुत बुरी हार थी। इसराइली फोर्सेस किनाल को क्रॉस करके मजीद आगे न बढ़ें इसलिए एजिप्ट ने सुईस किनाल की दोनों साइड पे कष्टिया कड़ी कर दी। अपने ब्रिजिस खुद ही थबा कर दिये और पूरे किनाल में जगा जगा माइन्स इंस्टॉल कर दी। ऐसा करने की सिर्फ एक ही वजा थी किनाल को इसराइल के साथ साथ कोई भी इस्तमाल ना कर पाए। इस दौरान पंदरा कारगो शिप्स ग्रेट बिटर लेक में ही फसी की फसी रह गई। इनके west में Egyptian army तो इनके east में Israeli forces थी ये ना ही वापस Mediterranean में जा सकती थी और ना ही Red Sea में इन चौट इन ships के पास इसी location पे खड़े रहकर wait करने के सिवा और कोई option नहीं बचा था इनके इलावा कई सो और ships भी थी जिनको Mediterranean और Red Sea में ही रोक दिया गया था सब इसी उमीद में खड़े थे कि शायद मामला सुलच जाए लेकिन मामला मजीद गंबीर होता जा रहा था दिन गुजरते गए हफ़ते और फिर महीने लेकिन एजिप्ट और इसराईल के दर्मयान कशीदगी खतम ना हो सकी इस सबका नुकसान पूरी दुनिया को हो रहा था Shipments डिले हो गई और Freight Chargers कई गुना बढ़ा दिये गए जो शिप्स पहले सुईस को इस्तमाल करके यॉरप से Middle East और Asia जाया करती थी उनको अब दुबारा से African continent से घूम कर जाना पड़ रहा था इस जंग की वज़ा से जहां पूरी दुनिया को नए चैलेंजिस फेस करना पड़ रहे थे वहीं ट्रैफिक जैम में फसी 15 शिप्स और उनमें मौजूद क्रू अपनी ही मुसीबत में गिरिफदार थे तो shipping companies ने ज्यादा तर क्रू को वापस बलवा लिया जबके एक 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 शिप पे सिर्फ 10 लोगों को maintenance के लिए चोड़ दिया गया हर दूसरे तीसरे महीने ये 10 लोगों का क्रू भी change करके नया क्रू बेजा जाता था सिर्फ इस उमीद में कि शायद एक दिन वो अपनी फसी हुई ships यहां से निकालने में कामियाब हो जाएंगे इतने अरसे तक एक साथ रहते रहते पंदरा ships के क्रू में दोस्ती बढ़ती गए उन्होंने अपने आपको इस depression से निकालने के लिए activities का इंतजाम भी किया जर्मन ship पे एक छोटा church खोला गया जहां हर संडे को सारे Christians जमा होते थे Bulgarian ship पे हर रोज movie night का बंदोबस्त किया जाता Swedish ship पे pool parties और British ship पे football खेली जाती थी हता के उन्होंने यहीं बिटर लेक के बीचो बीच Olympic Games भी करवाई थी जिसको बिटर लेक Olympics 1968 का नाम दिया गया था एक के बाद एक साल गुजरते जा रहे थे लेकिन ये ships एक ही जगा पर खड़ी रही आखिरकार एक वक्त ऐसा आया कि इनके उपर मिटी की लेर जम चुकी थी क्योंके ये neutral ships थी और इनका इस लड़ाई से कोई लेना देना नहीं था इसी वज़ा से इनको खाना पीना पहुंचाने के लिए ना ही इसराईल को इतरास था और ना ही एजिप्ट को छे सालों के बाद 1973 में ये जंग एक बार फिर से शिदत इक्तियार कर गई लेकिन इस बार हमले की शुरुआत इजिप्ट की तरफ से हुई इजिप्ट अपनी पूरी ताकत के साथ साईनाई पैनिंसूला में खुसा और इसराईली फोर्सिस को काफी अंदर धकेल दिया दोनों तरफ से भरपूर हमले किये गए लेकिन इस बार एक इसराईली रॉकिट ना चाहते हुए भी फसी हुई अमेरिकन शिप पे आ लगा और वो तबाह होकर डूब गई हफ़ता चलने वाली ये लड़ाई दोनों तरफ हजारों कैजल्टीज का बाइस आखिरकार 24 अक्टूबर 1973 को दोनों की दरमयान सीज फायर एग्रिमेंट हुआ और दोनों कंट्रीज ने अपने अपने टूप्स वापस बलवाना शुरू कर दिये छे सालों तक चलने वाली जंग तो अब खतम हो चुकी थी लेकिन ट्रैफिक जैम में फसी शिप्स के लिए जैसे अभी तक जंग चल रही हो इन छे सालों में सुईस किनाल के अंदर बोर्ड्स, शिप्स, ब्लेंज और रॉकिट्स का मलबा बिकर चुका था इसके अलावा यहां एजिप्ट ने माइन्स भी इंस्टॉल कर रखी थी इसी वज़ा से शिप्स का यहां से निकलना अभी भी मुमकिन नहीं था सुईस किनाल को अच्छी तरह साफ करने में एजिप्ट को अगले दो साल लग गए 5 जून 1975 वो दिन था जब सुईस किनाल को 8 सालों के बाद खोला गया पूरे 8 सालों तक बंद रहने के बाद सुईस किनाल में ट्रैफिक दुबारा से बहाल होने लगी इतनी बड़ी ट्रैफिक जैम हिस्ट्री में ना ही पहले कभी हुई थी और ना ही इसके बाद आज तक हुई है दूसरी तरफ इजिप्ट और इसराइल के रिलेशन्स बहतर होते गए इसराइल ने पूरा साइनाई पेनिंसुला इजिप्ट को वापस कर दिया और इजिप्ट वो पहली अरब कंट्री थी जिसने इसराइल को रिकगनाईज किया था अमीद है जम टीवी की ये वीडियो भी आप लोग भरपूर लाइक और शेयर करेंगे आप लोगों के प्यार भरे कॉमेंट्स का बेहद शुक्रिया मिलते हैं अगली शांदार वीडियो में